स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से आमीन। पवित्र आत्मा मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द आपके शब्द कर, आमीन। स्वर्ग पिता, मैं यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ, मेरे को बल दे, कृपा दे आपका प्रचार करने को और सब शब्द यीशु मसीह के पवित्र आत्मा का शब्द कर, आमीन। पवित्र आत्मा जो लोग ये प्रचार सुनकर आगे दूसरों को भेजते हैं उनको बल दे, कृपा दे हमेशा भेजने के लिए। सब लोगों की बीमारियां ठीक कर, हर कामाया लोगों का करके दे। कोविड बीमारी और ब्लैक फंगस ये लोगों से दूर रख, आमीन। आज तारीख है बाईस मई दो हजार इक्कीस में मानता हूँ परमेश्वर का, जैसा कि जो लोगों ने ये प्रचार पहले से सुन लिए है वो सब लोग पवित्र बन गए और यीशु मसीह का कार्य कर रहे हैं, आमीन। स्वागत आपको और आपका परिवार को यीशु मसीह के नाम से यूट्यूब ऑनलाइन पर। God bless you all. माती चौदह इकतीस। यीशु ने तुरंत हाथ बढ़ाकर पतरस को थाम लिया और पतरस से कहा, ए अल्प विश्वासी, तूने क्यों संदेह किया? जब वे नाव पर चढ़ गए तो हवा थाम गई। जब भी इंसान कोई भी बीमार है, कोई भी गलत रास्ते पर है, उनको एक ही बात करना पड़ेगा कि पवित्र कैथोलिक बनना पड़ेगा। जैसा पतरस ने बोला, ये प्रभु मुझे बचा, तो हमको कोई भी चीज से, कोई भी काम से, कोई भी लफड़े से हमको बचने का है तो एक ही काम है, सिर्फ प्रभु, प्रभु मुझे बचा।
और यीशु ने तुरंत हाथ बढ़ाकर उसे थाम लिया। जब भी हम लोग पवित्र कैथोलिक बनते हैं, तुरंत हमारी जिंदगी में बदलाव आता है। तुरंत सब भूत, सब गंदे आत्मे आत्मे कैथोलिकों को छोड़ जाते हैं। ये तरीका है, ये तरीका हमेशा के लिए चलेगा कि जब भी हम पवित्र कैथोलिक बनते हैं तभी हम यीशु मसीह का हाथ पकड़ते हैं। पतरस की तरफ तुरंत हाथ बढ़ाकर थाम लिया। तो पतरस को यीशु मसीह ने हाथ से पकड़ लिया क्योंकि ये डूब रहा था। तो जब तक हम यीशु मसीह को हाथ नहीं देते, हम कैसे भी बच नहीं सकते। सिर्फ यीशु मसीह हाथ देकर हमको बचा लेगा। तो हमको हाथ बढ़ाने का है और यीशु मसीह का हाथ थाम लेने का है, पकड़ लेने का है, कभी भी छोड़ने का नहीं। अगर आप फिसल जाएगा, हाथ नि-, निकल जाएगा तो आप डूब जाएगा। बहुत आसान है समझने में कि जब भी हमारा विश्वास प्रभु से हट जाएगा तो कभी भी शैतान बैंड बजा सकता है। सांस कोविड होकर कभी भी बंद हो सकती है, नहीं तो अभी, अ, काला फंगस आया है, वो वजह से भी कभी भी फौरन मौत हो सकती है। दोनों बीमारियां बहुत खतरनाक है, खतरनाक है। तो इसीलिए यीशु मसीह का हाथ मत छोड़ दे। यीशु मसीह का हाथ छोड़ दिया तो बस गया काम का, डूब गया। तो हमको पवित्र कैथोलिक बनने का और पवित्र, पवित्र कैथोलिक हर घड़ी जीने का बहुत ज़रूरी है।
यीशु मसीह का जैसा हमको जीने का बहुत जरूरी है, क्योंकि हर एक इंसान का इस दुनिया पर काम है सबको हाथ बढ़ाकर थाम लेने का, सबकी जिंदगी बचाने का, सबको बीमारी से, लफड़े से, नरक से बचाने का। जो यीशु मसीह का काम है वो काम हमारा हो जाएगा। जब भी हम यीशु का, यीशु मसीह का हाथ नहीं छोड़ेंगे, हम बिल्कुल यीशु मसीह का जैसे ही व्यवहार करेंगे। अल्प विश्वासी, तूने क्यों संदेह किया? यीशु मसीह इधर क्या बोल रहा है इसको कि तुम्हारा विश्वास बहुत कम है, अ, अल्प विश्वासी, कम विश्वास वाला है तुम। तूने क्यों संदेह किया? संदेह किया? तेरे को ऐसा क्यों लगा क्यों तू डूब जाएगा? जब भी मेरे विश्वास, मेरे पर तेरा विश्वास था, तभी तू क्यों संदेह हो गया? तेरे को क्यों ऐसा लगा कि तू डूब जाएगा? ये सोच तेरे मन में नहीं आना मांगता था। क्यों जो यीशु मसीह ने कहा वो सब कुछ हो गया, हर एक बीमारी ठीक हो गई थी। तो यीशु मसीह ने पतरस को बोला आ जा, तो वो सीधा पानी के ऊपर चलना मांगता था, क्योंकि जो यीशु मसीह बोलता है वो कभी भी गलत नहीं होएगा, हर एक बात सही निकलेगी। क्योंकि बाइबल में लिखेला हुआ है, जा, जाके देख ले गूगल में कि स्वर्ग और दुनिया भी शायद खत्म हो जाए, लेकिन मेरा शब्द कभी गलत नहीं होएगा, कभी खत्म नहीं होएगा।
तो हमको शब्द पर टिका रहना मांगता है। जो बोला सो हो जाएगा और मन में संदेह नहीं लाना मांगता। संदेह मन में लाएगा तो आप डूब जाएगा और जब भी डूबता है तभी सीधा शैतान उड़ा देगा तो गया काम का। तो इसलिए यीशु मसीह का हाथ कभी भी नहीं छोड़ने का। बोले तो हमेशा पवित्र कैथोलिक ही रहने का। गलतियां सब कोई भी मन में पुराने जमाने का कोई भी बुराई मन में आती है तो उसको टाल देने का, बोलने का कि मैं अभी परमेश्वर का स्वर्ग पिता का बच्चा बच्ची बन गई है, पुराना जीवन मैंने छोड़ दिया है, क्रूस पर मैंने लगाया है और मैं अभी नया जीवन लेके जी उठी हूँ। यीशु मसीह का जैसा मेरा अभी नया जीवन बन गया है। तो तेरे को जगह नहीं है, चल फुट इधर से, पतली गली से निकल जा यीशु मसीह के नाम से। तो यीशु मसीह का हाथ कभी भी छोड़ने का नहीं। मन में कुछ भी बात आ जाए हमको डट के इसके ऊपर, शब्द के ऊपर रहने, रहना है। संदेह, हमको बहुत संदेह होते हैं। कोई बीवी आपका मर्द के ऊपर संदेह करता कि शायद वो कुछ लफड़ा कर रहा है। कोई मर्द लोग बीवी के ऊपर संदेह करते हैं, वो शायद उसका व्यवहार ठीक नहीं लग रहा, वो कुछ शायद लफड़ा करती है मेरे पीछे। तो दोनों को ऐसा संदेह होते हैं और उनकी शादी डूब जाती है। बाद में बच्चे फंस जाते हैं, ये लोग डिवोर्स होती है। ये सब क्यों होता है? ये संदेह के वजह से इंसान मार खाता है। तो कैथोलिक को अगर बचने का है, डूबने से बचने का है, शादी डूबने से बचने का है, बच्चों का जीवन पढ़ाई डूबने से बचने, डूब जाने से बचने का है, तो पवित्र कैथोलिक बनने का, यीशु मसीह का हाथ जल्दी पकड़ लेने का और वक्त मत करो। डूबने को वक्त नहीं लगता है।
थोड़ा सेकंड काफ़ी है, एक दो सेकंड काफ़ी, एक सेकंड काफ़ी है पानी के अंदर जाने के लिए। तो यीशु मसीह भी यही बोला बाइबल में, जाके देख ले। अगर तुम छत पर कुछ काम कर रहा है घर के, आप, आपने खुद के घर पे छत पर काम कर रहा है तो नीचे मत उतरो, उधर ही पवित्र कैथोलिक बन जाओ, ऊपर ही। नीचे उतर के एक अच्छी सी कड़क चाय पी के बाद में सोच लेगा, बोले तो गया काम का। कभी भी तेरे को पॉजिटिव हो सकता है, कभी भी तेरे को ये काला फंगस पकड़ पकड़कर फॉरेन वही दिन तेरी जान जा सकती है। तो यीशु मसीह इसको पतरस को पूछा, अल्प विश्वासी तूने क्यों संदेह किया? यीशु मसीह इसको क्या बोला कि कम विश्वास वाला आदमी है तू। और दूसरी जगह यीशु मसीह क्या बोला कि अगर तेरे को एक छोटी बीज का इतना विश्वास है तो आप कोई भी समस्या को टाल देगा, कोई भी बीमारी को ठीक कर देगा, लेकिन आपको संदेह नहीं होना मांगता। ये भी बात है, गलत कभी नहीं शब्द का अर्थ नहीं निकालने का। गलत अर्थ निकाला, कम अर्थ निकाला तो चंगाई प्राप्त नहीं हो जाएगी। जैसा आपके घर में बिजली है, आपने फ्यूज बॉक्स से फ्यूज निकाल के रखा है, नहीं तो फ्यूज उड़ गया था कोई वजह से, कुछ मिक्सी वगैरह कुछ शॉर्ट हो गया था और आप इलेक्ट्रिकल कुछ काम करते वगैरह शॉर्ट होकर फ्यूज़ उड़ गया था और अब अभी बिजली चलाने का है आपके कमरे में, तो बटन मारेगा तो बिजली आती नहीं क्योंकि फ्यूज़ उड़ा उड़ गया है उधर से। तो ये विश्वास और संदेह आपको विश्वास, कैथलिक, हर एक कैथलिक को विश्वास है। सब हम बोलते हैं हमको यीशु मसीह के ऊपर विश्वास, पूरा विश्वास है, लेकिन पॉजिटिव होकर मरते। अभी गोवा, मैं गोवा का हूँ, गोवा में भी अभी काफी समस्या हो गया ये काला फंगस का। तो कैथलिक गोवा में बहुत है, हर पूरा दुनिया में मालूम है गोवा में कैथलिक का संख्या बहुत ज़्यादा है। आप बोलेगा आधा कैथलिक है तो भी चलता है ऐसा, आंख बोलकर, आंख आंख बंद भी कर करके आप बोलेगा गोवा में आधा तो कैथलिक ही चाहिए बोले तो चलेगा। इतना समस्या है कैथलिक का। लेकिन क्या होता है, कैथलिक भी इसमें मर जाते हैं। काय को विश्वास बहुत है कैथलिक को, हर कैथलिक को विश्वास है। मेरा कोई भी प्रचार देख ले, अभी मेरे को आठ महीने हो गए यूट्यूब पर चढ़ाया हुआ है, कोई भी प्रचार में नहीं ऐसा बोला कि तुमको विश्वास बढ़ाने का है, विश्वास बढ़ाने का है। और ऐसा ये, ये जो टॉम डिक एंड हैरी जो लोग ये प्रचार सुनाते हैं, ये सभाओं लगाते हैं, वो बोलता है तुम्हारा विश्वास चढ़ाओ। बस विश्वास चढ़ाते चढ़ाते सब लोगों का वाट लग गया। प्रचारों में जो लोग जाते थे वो उनका आला तो फॉरेन वाट लग गया, फॉरेन। कभी कितना जल्दी बचपन में ही मर गए जो लोग ये प्रचारों सभाओं में जाते थे। मेरे को भी मालूम है पच्चीस साल भी ज्यादा होएगा मर गया। सभा में गया था, गया था, प्रचार में गया था। तो अगर आप पहली बार इसमें आया तो मेरा चैनल पर फौरन डिस्क्रिप्शन में जा ले, ये खत्म होने के बाद, और पवित्र कैथलिक बन जा, नहीं तो तेरी विकेट कभी गिरेगी, तेरा नंबर कभी आएगा, शैतान तेरे को कभी उड़ा देगा, तेरे को सपने में भी नहीं मालूम पड़ेगा।
तो ये टॉम डिक एंड हैरी जो प्रचार सुनाते हैं वो सब कैथलिक लोगों को, कैथलिक कैथलिक है, कैथलिक ही है वो। मैं दूसरा प्रोटेस्टेंट बिलीवर को दोष देता नहीं, वो गलत है, लेकिन मैं उनको दोष देता नहीं कि ये कैथलिक, सब कैथलिक लोग को ये खराब करते करके नहीं। कैथलिक ही लोग जो टॉम डिक एंड हैरी जो पूरा यूट्यूब पर लगेला हुए, लगेले हुआ है, कैथलिक लोग जाकर खुद देख ले। कैथलिक लोग जो यूट्यूब पर लगेले हुए है प्रचार देने को, वो सब सब की जान ले लेते हैं वो लोग। सबका खून का जिम्मेदार ये लोग है। प्रचार जो यूट्यूब पर जो क- गलत प्रचार सुनाते हैं ना, वो लोग कैथलिक है। तो हमको यीशु मसीह का हाथ पकड़कर ही चलना पड़ेगा। विश्वास बढ़ाओ, विश्वास बढ़ाओ, विश्वास में कुछ नहीं होता है। एक दूसरा एक शब्द है बाइबल पर मार के देख ले, कृपा। आप कृपा से बचाए है विश्वास के द्वारा। कैसा? जो यीशु मसीह ने कृपा हमको बनाया है, मेरे दूसरे प्रचारों में मिलेगा आपको कृपा के बारे में। जो कृपा हमको, हम कृपा में जब आएंगे यीशु मसीह के, परमेश्वर के, हमारा विश्वास से हम बच जाएंगे। कैसा? कृपा, कृपा को हमारा विश्वास जब भी मिला देंगे तभी हम पवित्र कैथलिक बन जाएंगे, ऐसा करके लिखेला हुआ है। इधर यीशु मसीह बोला, कम विश्वास वाला बोला, अल्प विश्वासी। और विश्वास कितना भी है, कितना छोटा भी विश्वास है, लेकिन आपको संदेह नहीं होना मांगता। संदेह जब भी आप हो जाएगा तभी विश्वास का वाट लग जाएगा। इसीलिए हर एक कैथलिक बुरी तरह से फंस जाता है और पागल कुत्ते की जिंदगी जीता है।
तो पूरा दिन चौबीस घंटा रात सुबह शाम रात सोने के समय भी ये प्रचार लगा के रख और कल सुबह उठ के ये प्रचार लिख दे और मोबाइल सामने रख दे और तेरा यूट्यूब पर यही प्रचार चला दे, चढ़ा दे रिकॉर्डिंग करके। दूसरों का, ये टॉम डिक एंड हैरियों का कुछ भी बात इसमें शामिल मिलावट नहीं करने का, तेरा वापस से वाट लग जाएगी। यही सत्य। जब वे नाव पर चढ़ गए तो हवा थाम गई। इतना जोर से हवा था, उल्टा हवा मार रहा था, नाव पे उल्टा मार रहा था। उल्टा हवा मारेगा तो मालूम है ये नावों को एक कपड़ा लगेला होता है और एक कपड़े, एक कपड़ा हवा जमा करता है और नाव आगे धक्का मारता है ये हवा के वजह से। लेकिन आप फ्लाइट में जाएगा, आप प्लेन में जाएगा तो वो उड़ान भरती है हवा के उल्टा, उसका तरीका अलग है। फ्लाइट का उड़ान भरता है हवा के उल्टा, हवा के साथ जाएगा तो वो उड़ान नहीं भर पाएगी, वो जाके सामने टकराएगी, दीवार को टकराएगी और सब लोग मर जाएंगे। इतना ज़्यादा इसका ये होता है, स्पीड होती है, कोई भी नहीं बचेगा। जब ये उड़ान के टाइम में वो इतना ताकत में जाती है प्लेन, तो वो आगे दीवार पे मारेगी और सब लोग मर जाएंगे। तो हमको ये जो तरीका है, ये तरीका तरीका हमारा गलत हो गया और ये तरीका से बाहर गए, बोले तो कृपा से हम लोग बाहर है, तो हमारा उड़ान लाजिम सामने टकरा देगी और बोले तो खलास, सीधा मिट्टी में दफनाने का। और पूरा तेरे को कौन खाएगी? मिट्टी खाएगी, कीड़े खाएंगे। जमीन में क्या है मालूम है हमको। कैथोलिक को तो दफना देते तो जमीन में क्या हो जाएगा मालूम है हमको। पूरा बदन का वाट लग जाएगा, पिघल जाएगी, पानी जो है वो निकल जाएगा, दूसरा जो गोश्त जो बचा है वो कीड़े मकोड़े खा लेंगे।
तो परमेश्वर ने हमको आंखें दिए, कान दिए, नाक दिए, मुंह दिया है बोलने के लिए, वो सब हम मिट्टी में कीड़े खा लेंगे, उस हमारा कुछ फायदे का नहीं होएगा। तो इसीलिए जल्दी पवित्र कैथोलिक बन जा, ताकि आप यीशु मसीह के पास पहुंचे और हमेशा के लिए स्वर्ग में जिए और आपका परिवार भी। ये जो जीवन है, ये बदन जो है, वो मिट्टी में डालकर कुछ फायदा नहीं है। तो हमको इधर संदेह कभी भी जिंदगी में नहीं करने का। घर वालों के किसी के भी ऊपर कुछ भी संदेह आपका है, कुछ भी तेरे को लगता है गलत हो रहा है, बच्चों की पढ़ाई भी सही नहीं हो रही है, कुछ भी लफड़ा है, इंटरनेट पे गम में गेम में लगे हुए हैं, नहीं तो कुछ तो कुछ चक्कर चलता है, ड्रग्स में पड़े हुए हैं, कुछ तो कुछ चक्कर चलता है, इसलिए बच्चे पढ़ाई से हट गए हैं, कमज़ोर हो गए। तो कुछ भी लफड़ा जिंदगी में है तो हमको संदेह हो जाता है जल्दी। तो ये हो जाएगा तो उसका तो वाट लग ही गया। जो आदमी गलत रास्ते पे गया है उसका बैंड कभी भी बच सकता है, उसकी जान कभी भी जा सकती है। तो हमको यीशु मसीह बोला ये संदेह नहीं करने का। विश्वास है, कम है, नो मुश्किल नहीं है। हर एक कैथोलिक को विश्वास है यीशु मसीह के ऊपर, बपतिस्मा लिया, सब कुछ हमने ले लिया है। हर रविवार के चर्च में भी जाते हैं, विश्वास बहुत है, लेकिन हम कृपा में नहीं है। कृपा और विश्वास दोनों मिलाएगा तो मैं और मेरा पूरा परिवार बच जाएगा। और तभी हमको ये संदेह नहीं होगा। इधर पतरस को संदेह हुआ क्योंकि उसके अंदर पवित्र आत्मा नहीं था, तो इसी इसीलिए उसको संदेह आ गया। तभी यीशु मसीह मरा नहीं था तो पवित्र आत्मा इसके अंदर नहीं था।
तभी पवित्र आत्मा आता था, वही समय आता था और निकल जाता था पुराना करार में। और यीशु मसीह मरने के बाद हमको पवित्र आत्मा अभी हमेशा के लिए मेरे अंदर है, क्योंकि मैं अभी पवित्र कैथलिक बन गया। तो जब भी पवित्र आत्मा हमारे अंदर आएगा तो ये संदेह होएगा नहीं, क्योंकि परमेश्वर तीन जान, तीनों जान हमारे अंदर रहते हैं। ये भी बाइबल में शब्द है, जाके देख ले। मैं और मेरा पिता भी आपके अंदर में हमारा घर बसाएगा आकर। और जब भी आप पवित्र कैथलिक बनता है, अभी का अभी बन जा, तभी आपका अंदर पवित्र आत्मा आता है। तो जब भी परमेश्वर हमारे अंदर है तभी ये संदेह का ये मुसीबत आएगी नहीं और हमारा पूरा घर, पूरा परिवार का आदमी बच जाएंगे, पूरा परिवार के आदमी पवित्र कैथलिक बन जाएंगे। और ये आगे जाके हम हमारे जो जान पहचान वाले उनको हर एक को हम मदद कर पाएंगे। कोई भी सिलसिले में ज़रूर मदद हो जाएगी और वो लोग, उनका परिवार भी हमारा परिवार का जैसा बच जाएगा। तो ये तरीका है, ये तरीका गलत नहीं होएगा। तो इधर हवा थाम गई। जब यीशु मसीह हमारे जीवन में आएगा, जैसा ही नाव पर चढ़ा, तो जो भी मुसीबत थी नाव को आगे जाने की, हवा की मुसीबत थी, हवा थाम गई। तो हमारा जीवन आगे जाने को हमको लगता था मुसीबत थी, बीमारी थी, पॉजिटिव हो गए थे, डायबिटिक है, डायबिटिक के वजह से एक, अ, काला, अ, फंगस का बीमारी होती है, डायबिटिक है। तो मेरे को एक गवाही मालूम है, एक पवित्र कैथलिक बन गया एक आदमी, और उसको जो, अ, पहले 15-20 साल की जो, अ, ये थी, अ, डायबिटिक थी, उसकी, उसको छोड़कर गई, वो अभी डायबे-, बिना डायबिटिक जी रहा है, अभी 30 साल के ऊपर हो गया। तो कोई भी मुसीबत हो जाए वो फौरन थाम जाएगी, छोड़कर जाएगी, चंगाई मिलेगी। जो बदन के हिस्से, अ, टूटे हैं, सब जुड़ जाएंगे, हर एक चीज़ बिल्कुल सही हो जाएगी। तरीका बहुत आसान है, पाँच दस मिनट काफ़ी है, पूरा आपका जीवन अच्छा हो जाएगा। और शुक्रिया यीशु मसीह, शुक्रिया पवित्र आत्मा, शुक्रिया स्वर्ग पिता। अभी इधर ही बंद करेंगे, कल इधर से आगे बढ़ेंगे, प्रचार करेंगे। स्वर्ग पिता और यीशु मसीह और पवित्र आत्मा के नाम से आमीन। स्वर्ग पिता, मैं आपके प्यारे पुत्र यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करता हूँ। ये इंसान जो यूट्यूब लाइव पर है उसको और उसका परि, पूरा परिवार को, और ये प्रचार जो देख रहे हैं उनको और उनको और उनका पूरा परिवार को, हर एक इंसान को आप कोविड बीमारी से बचा कर रख और काला फंगस की बीमारी से बचा कर रख, और कोई भी बीमारियां हैं हर बीमारी टिक कर, सब कामा ये लोगों का करके दे। कोई भी लफड़ा घर में चलता है, झगड़ा दुश्मनी सब खत्म करके आपके प्यार में सबको भर दे और परिवार एक सुखी परिवार कर दे। जो घर में पढ़ाई करते उनको अच्छा मार्क्स में पास कर दे। जो लोगों का धंधा चलता है धंधा बढ़ा दे। जो नौकरी करते पगार बढ़ा, पोस्ट बढ़ा वो लोगों का। जो नई नौकरी ढूंढते हैं वो लोगों को बड़ी कंपनी में बड़ा पगार की नौकरी दे दे। और जो लोगों को कंपनियों ने बैठा के रखा है कोविड बीमारी की वजह से, उनका कंपनियां वापस से चालू कर दे और पगार बढ़ा के, पोस्ट बढ़ा के वापस नौकरी पर ये लोगों को चढ़ा दे। कोई भी बदन का हिस्सा अगर काम नहीं कर रहा और डॉक्टरों ने निकाल के फेंक दिया, अभी बदन में है नहीं, वो आप नया उन लोगों का बदन में डाल दे, आपका स्वर्गदूत के सहायता से नया वो हिस्सा लोगों का बदन में डाल दे और ये लोगों की ज़िंदगी चंगी कर दे। और ये सब चमत्कार देखने के बाद ये लोगों को पवित्र बनने को आप आपका कृपा और आपका प्यार और पवित्र आत्मा का आधार ये लोगों को दे दे। आमीन।